Hello guys, once again, welcome back to another video on my channel Travel with Palak आज मैं आपको लेकर आई हूँ सरोशी नगर मारकेट में अब समर्स आने वाले हैं तो इस टाइम समर और विंटर दोनों सीजन्स की शॉपिंग आप कर पाएंगे इस वीडियो में विंटर वेर, बैग्स, शूज, स्लिपर्स, किड्स वेर, डेली यूज आईटम्स जैसी काफी चीज़े कवर की गई है तो चलिए बिना देर किये जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए बिक्सी लेन के एंड में स्लिपर्स शूरूंग वाली लेन में आप देखेंगे तो विंटर वेर्स की काफी अच्छी कलेक्शन है इनमें आपको हेवी वूलन्स और लाइट वूलन्स दोनों तरह के स्वेटर्स और टॉप्स का कलेक्शन मिलेगा इनमें 300 रुपीज वाले भी स्वेटर्स और जैकिट्स है और 800 रुपीज वाले भी है पहले तो बारगेन इजिली हो जाता था 800 रुपीज वाली चीज आपको easily 500 रुपीज में मिल जाती थी लेकिन अब ऐसा बिलकुल नहीं है अब बारगेन करना बहुत मुश्किल हो गया है और 100-200 रुपे भी बहुत मुश्किल से कम करते हैं फिर next जीन्स हैं वुलन शर्ट्स हैं जो मैंस और विमन दोनों कैरी कर सकते हैं वासिटी जैकेट्स भी आप यहां से ले सकते हैं यह सब कुछ बिक्सी लेन के एंड वाली लेन में ही है फिर उसी शॉप के साथ में ही ऐसे 200 रुपीज वाले कोट्स और ओवर कोट्स के काफी सारे स्ट्रॉल्स मिल जाएंगे कई बार ट्राइ करना अलाउड होता है कई बार नहीं होता है तो फिटिंग के लिए आप चाहें तो ट्राइ भी कर सकते हैं सेम लेन में 300 to 600 रुपीज की रेंज में लॉंग कोट और ट्रेंश कोट भी हैं बोथ मेन और विमन के इन में अगर आपको ओवर साइज चाहिएं तो वो भी मिल जाएंगे इसी के उपर ही डेनिम जैकेट्स हैं लेडिज और जेंट्स दोनों के लिए हैं और साइज भी इन में एक्सेल तक मिल जाएंगे काफी बड़ी शॉप है यहां पर आपको हर तरहा का विंटर कलेक्शन मिल जाएगा सेम लेन में ठीक इसी शॉप के सामने गुट क्वालिटी में आपको यहां पर डिजाइनर, पुलोवर्स, स्वेटर्स और वूलन टॉप्स मिलेंगे और कलर्स भी ब्राइट हैं और काफी सारे हैं लेन्स भी इन में हैं और अगर आपको डिजाइनर चाहिए प्रिंटेड में तो वो भी इन में मिल जाएंगे फिर बिक्सी लेन में स्टार्टिंग में ही आधार सेवा केंडर है उसके जस्ट साथ में आपको बैक्स का काफी अच्छा स्टॉल मिल जाएगा यहां पर सारे बैक्स मैक्सिमम् थ्री फिफ्टी रुपीज की रेंज में है जैसे यह चेस्ट बैग हैं बॉक्स बैग हैं यह सारे इसी रेंज में हैं थ्री फिफ्टी रुपीज में अगर इनसे आपको bigger sizes चाहिए तो वो sling bags इस तरह के आपको मिल जाएंगे इनमें भी काफी सारे colors हैं black and white के अच्छे combinations इनमें मिल जाएंगे नीचे जितने भी हैं ये सारे hand bags और sling bags हैं इनमें bags की circle shape है, cylindrical shape है अपने style और अपनी dress के according आप back choose कर सकते हैं काफी colorful bags है पूरे सरोशी नगर market में इस तरह के 350 रुपीज वाले bags आपको और भी जगापे मिल जाएंगे minimum यहां से prices स्टार्ट हो जाते हैं 250 रुपीज में sling bags के फिर बिक्सी lane के end में sleep well showroom वाली lane में ही इस तरह के toys की भी आपको collection मिलेंगे इनमें 100 रुपीज वाले भी है और 300 रुपीज वाले भी है कुछ जो इनमें small size में है वो 50 रुपीज में भी आप ले सकते हैं overall quality की बात करें तो quality ठीक ठाक है इनमें से काफी pieces thrifted है लेकिन यह stall हमेशा यहां नहीं लगता है कभी कबार ही आपको लगा हुआ मिलेगा अगर आपको long woolen dresses चाहिए knee length या calf length तो वो भी 250 और 300 रुपीज की रेंज में है इनमें आप चाहिए तो light winters में भी carry कर सकते हैं इनमें size की बात करें तो एक standard size होता है small to medium तक आ जाएगा same इसी तरह short winter sweaters हैं party wear tops है, कुछ shimmery velvet में भी court sets है बाकी trench coat तो आपको पूरी सरोजी नगर में काफी सारे मिल जाएंगे minimum starting हो जाती है इनकी 100 रुपीज से इस टाइम आप जो देख रहे हैं ये सारा 100 रुपीज वाला collection है light winters जैसे अभी feb के मन्त में चल रही है एसी winters में आप ये पहन सकते हैं और sizes की बात करें तो सारे mix sizes है small भी है, medium भी है, large भी है लेकिन फिर भी मैं recommend करूंगी कि आप fitting वगरा चेक करके ही ले zip, buttons ये सब चेक करें और price के according देखे तो quality काफी अच्छी है अब winters जाने वाले हैं तो हो सकता है prices और कम हो जाए और same उसी lane में last furnishing showroom के just सामने bags का भी काफी अच्छा collection है ये bags 200 और 300 रुपीज वाले बिलकुल नहीं है काफी अच्छी quality है इन bags की और जैसी quality है वैसे prices है 500, 600, 900 रुपीज की रेंज में आपको ये मिल जाएंगे अगर आपको अच्छी quality में school bags चाहिए college bags चाहिए ये office purpose के लिए भी backpacks चाहिए तो यहाँ ज़रूर विजिट करें और sleep well वाली जो lane है उसी के just सामने ही Babu market है वहाँ भी सरोजनी नगर की तरह ही काफी अच्छे prices में और अच्छी quality में चीजे मिलती है जैसे कि ये 250 रुपीज के footwear हैं इन में flats भी हैं और heels भी हैं कभी कबार इनके prices 200 भी हो जाते हैं लेकिन जिस दिन मैं गई थी उस दिन 250 रुपीज थे लेकिन इन में आपको अपना size ढूणना पड़ेगा और जे शॉप के बहार ये stall लगता है वो पूरी shop footwear की ही है अगर आपको यहां पर अपना size नहीं मिलता है तो आप शॉप के अंदर से शॉप काले prices पर भी अपना size ले सकते हैं डिजाइन्स वैसे काफी अच्छे हैं इन में और शॉप के अंदर आपको kids के लिए भी footwear मिल जाएंगे तो वो भी आप देख सकते हैं यहां पर kids की बात करें तो winter wear भी चाहिए kids के लिए तो यह पूरा set 100 rupees का है इन में 2-3 साल तक के बच्चों की dresses हैं और अगर एक-दो साल के बच्चों के लिए चाहिए तो उनके लिए भी sweaters हैं 50 rupees इच में यह सारे fur वाले sweaters हैं और इन में sizes भी available हैं hoodies भी आपको इनहीं में मिल जाएंगी और इसके ठीक नीचे teenagers के लिए भी sweaters हैं और girls के लिए भी sweaters हैं shrugs हैं पॉंचूं हैं तो यह भी आपको 50 और 100 rupees की range में मिलेंगे और इसकी location की बात करें तो सरोशी नगर market के gate no.4 के just सामने यह stalls लगते हैं सारे यही पर men's jacket भी मिलती है heavy woolen में वो सारी 400 rupees की range में हैं फिर यहाँ 2-3 stalls ऐसे भी लगते हैं जहाँ पर swimwear और women under garment sell होते हैं summers भी start होने वाले हैं तो यहाँ पर आपको swimwear, beach wear और bikinis के काफी सारे options मिल जाएंगे 50 rupees इच में फिर gate no.4 से enter होते हैं market में तो front में ही shirts की काफी अच्छी range मिल जाती हैं इन्हें girls और boys दोनों carry कर सकते हैं और ठीक इसी के नीचे 150 rupees इच में woolen stalls हैं इनमें भी आपको dark colors, light colors, printed printed, fur वाले यह सारे मिल जाएंगे और अगर आपको shawl style में चाहिए तो वो भी है, quality wise भी अच्छे हैं और full length में है, अभी हम जिस lane में हैं वो सबजी मंडी lane है, metro से जब आप आएंगे तो सबसे पहले यही lane मिलेगी, इसमें 100 rupees वाले sweaters, cardigans और winter tops का का काफी अच्छा collection होता है इनमें कई बार कुछ ऐसे pieces निकलाते हैं जो 200 और 300 rupees में भी नहीं मिलते, तो अगर आप उनमें से कुछ लेते हैं तो please check करके लें, और जहां यह stall है उसके just पीछे shop में आपको jackets, sweaters, cardigans के भी काफी अच्छे pieces मिलेंगे जो 100 rupees वाले से अच्छे होंगे quality wise भी, उसी lane में 50 और 750 rupees की range में chicken curry cookies हैं, और kids के लिए half jacket है, दो से 10 साल तक के बच्चों के लिए आपको यहां पर half jackets मिल जाएंगी, इनका price भी 250 और 450 rupees की range में हैं, varsities, hoodies और win cheater यह सारे 500 तो 600 rupees की range में हैं, तो इस सेम lane में आपको men's collection भी मिल जाएगा, और यहीं पर ही कुछ daily use items और home decor items हैं, जैसे cups, glasses, mugs, bowls, wind chime और designer vase हैं, बुद्धा जी के statues हैं, तो यह सब आप यहां से purchase कर सकते हैं, थोड़ी बहुत bargaining भी हो जाती है, उसी lane में jeans के और traditional wear के भी काफी सारे options हैं, और कई लोगों की शिकायत होती है कि सरोजी नगर market में gents के लिए कुछ नहीं मिलता, तो कुछ shops और stalls ऐसे भी हैं, जहां पर exclusively सिर्फ और सिर्फ जेंट्स की चीजें मिलती हैं, जैसे कि अभी आप ये 250 रुपीज में स्वेटर्स देख रहे हैं, ये सारे जेंट्स के लिए हैं, इन में small sizes भी हैं और large sizes भी हैं, और quality भी 250 रुपीज के हिसाब से देखी जाए, तो काफी अच् मार्केट में ज्यादा तर जो मेंस की चीजें हैं, वो महेंगी मिलती हैं, 500-600 रुपीज में, लेकिन अगर आप ढूननेंगे तो इस तरहां 200 और 250 रुपीज की रेंज में भी काफी कुछ है, तो इस लेन में सबजी मंडी वाली लेन में आपको जैंट्स के लिए, किट्स क के लिए और लेडीज के लिए भी काफी कुछ अच्छा मिल जाएगा, ट्रेडिशनल वियर, ओफिस वियर, कैजूल वियर, कॉलेज वियर, सब है, फिर उसके थोड़ा आगे बढ़ेंगे, तो 90 रुपीज इच में कैप्स का अच्छा कलेक्शन है, कैप्स के साथ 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 और गलव्स भी आपको इन ही में मिल जाएंगे, इन में लेडीज, जैंड, किड्स का सब का मिक्स कलेक्शन है, लेकिन फिर भी अगर आप यहां से कुछ भी लेते हैं, तो अच्छे से उनकी क्वालिटी कोई भी डिफेक्ट चेक करके ही लें, वैसे ये स्टॉल हमेशा नह में जरूर जाएं, तो काई साच के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके जरूर बताएं, और ऐसी ही वीडियो और देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, थैंक्स फॉर वाचिंग